तो स्टूडेंट्स आज हम लोगों की पाइथन की डाउट सेशन की लाइव क्लास है, लेकिन हम लोग इसको डाउट सेशन ना मानते हुए पहले मैं बेसिक से बता रहा हूँ, क्योंकि आप में से ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो अपने फ़र्स्ट टाइम प्रोग्रामिंग कर रहे हैं। तो इसी केस के लिए उन लोगों को प्रोग्रामिंग का कंसेप्ट कुछ नहीं आता तो इसीलिए मैं आज की क्लास में कैसे पाइथन शुरू करना है, किस तरह पढ़ना है, वो सारी चीज़ें आपको बेसिक से बताऊँगा। फ़िलहाल ये जो डाउट सेशन चल रहे हैं, इनका बड़ा बेनिफिट है। अगर आप लोगों ने ऐप में बाई कर रखा है तो आप लोगों के एप्लीकेशन पे ये कोर्स है एम थ्री आर फाइव वाला। और इस कोर्स के अंदर आप लोगों को कंटेंट पे जाना होगा और यहाँ पर आप लोगों को पाइथन के सारी क्लासेस मिलेंगी प्री रिकॉर्डेड देखिए सारे सेशंस हैं प्री रिकॉर्डेड है। आप ये प्री रिकॉर्डेड वाले सेशंस पहले से देखते चलिए ताकि आप लोगों को जब पढ़ाया जाए तो आपको पहले से क्लियर हो सब कुछ। इस प्री रिकॉर्डेड सेशंस में आप लोगों को रिकॉर्डिंग्स तो मिलेंगी मिलेंगी प्लस इसके साथ साथ आपको pdf कंटेंट भी मिलेगा। इन pdf कंटेंट्स को हिंदी और इंग्लिश किसी में भी आप एक्सेस कर सकते हैं। दूसरी चीज़, आप लोगों को जो लाइव सेशन चल रहे हैं जनवरी के एग्ज़ाम्स के लिए, उनके लिए हम लोगों ने एक सेपरेट फोल्डर बना रखा है। अगर आपके लाइव सेशन अगर आप मिस करते हैं तो आप यहाँ से आकर उसको दोबारा कंटिन्यू कर पाएँगे। आज की क्लास भी इसी के नीचे जाकर ऐड हो जाएगी। तो आज की क्लास में हम लोग बेसिकली पाइथन के बारे में शुरुआत करेंगे। पाइथन किस तरह, क्योंकि अभी जो क्लासेस चल रही थी उसमें मैंने आपको थोड़ा सा इंट्रो पार्ट बताया था। पाइथन के बारे में हम लोग ना डिस्कस करके एल्गोरिथम और फ्लो चार्ट के बारे में बात कर रहे थे। इसी में आगे चलकर आपको गेस पेपर भी मिलेगा। प्रैक्टिस सेट ऑलरेडी पड़े हुए हैं, आप लोग इसको ज़रूर फॉलो करते रहिएगा बात बात में। और उसके साथ साथ आप लोगों को जो पिछले साल के पेपर्स हैं, वो भी आपको इसी में अवेलेबल होंगे। तो आज की क्लास को हम लोग एक इंट्रो लेवल से शुरू करते हैं बच्चों। तो चलिए देखते हैं पाइथन क्या है, कैसे शुरुआत करेंगे। पिछली क्लासेस में मैंने आपके पाइथन को इंस्टॉल कैसे करना है वो भी मैंने आप लोगों को बता दिया था। तो आप देखते हैं हम लोग पाइथन का थियोरेटिकल पार्ट क्या है। What is Python Python क्या है? पाइथन एक प्रकार की पॉपुलर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जिसको गुडो वॉन रसन तो जूडो वॉन रसन ने 1991 में रिलीज़ किया था। ये है पाइथन के मेन कर्ता धर्ता जिन्होंने ये पाइथन डिज़ाइन की थी। इट इज यूज़ फॉर इसका इस्तेमाल कहाँ कहाँ होता है? वेबसाइट डेवलपमेंट में। वेबसाइट डेवलपमेंट में कहाँ पे? सर्वर साइड। दो चीज़ें हैं बच्चों, एक होती है क्लाइंट साइड और एक होती है सर्वर साइड। वेबसाइट जो होती है जहाँ सेव होती है वो हो गया सर्वर, और जो ऑपरेट यानी हम लोग जो ऑपरेट करते हैं हम लोग हो गए क्लाइंट्स। तो जब अभी आप जावा आगे पढ़ेंगे या M2 वाले पेपर में आपने HTML वगैरह पढ़ा तो वो हम लोग अपने वेब पेजेस बनाने के लिए स्टोर करते हैं या बनाते हैं, वो क्लाइंट साइड की प्रोग्रामिंग है। जावा भी क्लाइंट साइड के लिए यूज़ की जाती है, लेकिन जो वेब पे डेवलपमेंट जो सर्वर के पेजेस की प्रोग्रामिंग होती है वो पाइथन में कर सकते हैं।
पाइथन की खासियत और भी है। पाइथन में आप सॉफ्टवेयर भी बना सकते हैं, छोटे छोटे बड़े बढ़िया बढ़िया सॉफ्टवेयर बन सकते हैं, मैथमेटिकल कैलकुलेटर्स वगैरह बना सकते हैं। अगर आप लोग देखें कि इस तरह का ये जो कैलकुलेटर आता है आपका, ये पूरा पूरा पाइथन में डिजाइन हो जाता है। आप लोग सिस्टम की स्क्रिप्टिंग भी कर सकते हैं। ये सारे के सारे पाइथन, आज की डेट में पाइथन बहुत मतलब फेमस हो गई है। फेमस इसलिए हो गई है क्योंकि पाइथन में जैसा मैंने बताया कि इसमें सर्वर साइट्स के वेब पेजेस भी बन जाते हैं, इसमें हम डेटाबेस को आसानी से कनेक्ट कर सकते हैं। अगर आपके पास बहुत सारे आंकड़े हैं और उसको आप अपने वेब पेजेस में दिखाना चाहते हैं तो उनको रीड करना, मॉडिफाई करना आसान है। कॉम्प्लेक्स मैथमेटिक्स आसानी से की जा सकती है क्योंकि पाइथन की लाइब्रेरी है जिसमें बहुत सारे पहले से बनी बनाए आपके प्रोग्राम से, बस आप उन्हें कॉल करा के ऐड कर लीजिए। पाइथन सभी प्लेटफॉर्म पे काम करती है, भले वो विंडोज हो, मैक हो, लिनक्स हो, रास्पबेरी हो, सभी पर। एक सिंपल इंग्लिश लैंग्वेज की लैंग्वेज है तो आपको आसानी से समझ आएंगे इनके कोड। सी की तरह कॉम्प्लेक्स नहीं है, इसके कोड और सिंटेक्स बड़े आसानी से हैं, यूजर फ्रेंडली हैं। पाइथन एक प्रकार के इंटरप्रिटेटर सिस्टम पे काम करती है। इंटरप्रिटेटर सिस्टम का मतलब होता है अभी जब हम लोग कोडिंग करेंगे तो कोडिंग पर जितने भी प्रोग्राम्स होंगे वो प्रोग्राम्स लाइन वाइज लाइन पर काम करेंगे। जैसे अगर हम लोग बात करते हैं, एक लास्ट क्लास में मैंने आप लोगों को सी लैंग्वेज के बारे में एक छोटा सा सिंटेक्स दिया था, दिखा देता हूं मैं आपको। और लास्ट में मैंने शायद से इस तरह का एक प्रोग्राम बताया था। अब अगर आप लोग इस प्रोग्राम को देखें तो ये सी में बनाया है और इसे कहते हैं कंपाइलर। सी कंपाइलर पे काम करता है। क्यों? जब मैं इस प्रोग्राम को रन या एग्जीक्यूट करता हूं तो उसके पहले मुझे इसे कंपाइल करना होता है। कंपाइल करने का मतलब है प्रोग्राम अपने ऊपर से लेकर नीचे तक की सारे कमांड्स एग्जीक्यूट करता है, पढ़ता है ध्यान से। जब ये सारे कमांड्स पढ़ लेता है और ऊपर से लेकर नीचे तक हर कमांड को वो ट्रांसलेट कर लेता है, अगर इसमें कोई भी प्रोग्रामिंग में एरर नहीं आती है तो वो आपकी आउटपुट स्क्रीन पर दिखाता है। अगर मान लीजिए यहाँ पे कोई भी एक एरर है तो प्रोग्राम जो है वो ऊपर से लेके नीचे तक जब पूरा पढ़ के फाइनलाइज नहीं हो जाएगा तब तक रन नहीं करेगा। देखिए मैं इसको अगर रन कराने की कोशिश करूं तो पहले बोल रहा है कि यहाँ पर एक एरर है, जब तक एरर सही नहीं हो जाएगी प्रोग्राम ऊपर से लेके नीचे तक पूरा पढ़ नहीं लेगा तब तक उसको आउटपुट में नहीं दिखाई देगा। इस तरह की प्रोग्रामिंग कंपाइलर पे काम करती है। पाइथन ऐसा नहीं है। पाइथन जो है वो इंटरप्रिटेटर पर बेस्ड है। इंटरप्रिटेटर का मतलब समझे, जिसमें कि आप लोगों की जितनी भी लाइनें लिखी होंगी, जैसे अभी मैं आपको कुछ बड़े-बड़े प्रोग्राम्स दिखाऊंगा, एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं आप लोगों को एक कोई छोटा सा प्रोग्राम ले लेता हूं और उस प्रोग्राम को अगर मैं रन कराऊं तो उस प्रोग्राम को रन कराते समय आप लोग पाएंगे कि उस प्रोग्राम में अगर 10 लाइनें हैं।
तो वो एक एक लाइन पढ़ना शुरू कर देगा और उसको एग्जीक्यूट भी कर लेगा। जैसे मान लीजिए कि अगर मेरी स्क्रीन पर ये है कोई प्रोग्राम, अगर इसमें चार लाइनें लिखी हुई हैं तो प्रोग्राम ये नहीं देखेगा कि यहाँ पे कोई एरर है। मान लेते हैं यहाँ पे कोई एरर है तो प्रोग्राम यहाँ पर आके रुकेगा, ये दोनों तो एग्जीक्यूट कर ही देगा वो। तो इंटरप्रिटेटर में क्या होता है, प्रोग्राम एक लाइन पढ़ता है, उस लाइन को कंपाइल करता है या इंटरप्रिटेट करता है, उसको मशीन कोड में चेंज करता है और उसे रन करके स्क्रीन पे दिखा देता है। फिर सेकेंड लाइन, जब थर्ड लाइन पे आएगा तब उसे एरर आएगी और तब उसे रुकेगा। तो ये एक डिफरेंस होता है आपका इंटरप्रिटेटर और कंपाइलेशन। तो ये है आपके पाइथन का एक सिंपल सा। पाइथन जो है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड बेस पर काम करती है। ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड का मतलब होता है कि इस पे हम बड़े-बड़े प्रोग्राम्स को छोटे-छोटे ऑब्जेक्ट्स में चेंज कर लेते हैं और इन ऑब्जेक्ट्स पे इंडिपेंडेंट काम कर सकते हैं। और इन ऑब्जेक्ट के इंडिपेंडेंट काम करने से बेनिफिट ये रहता है हमारा बड़ा प्रोग्राम कॉम्प्लेक्स नहीं होता। अब जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं आपसे कहूँ कि आपको एक, एक इंजीनियर है और आपको एक कार डिजाइन करनी है। अब कार एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट हो गया। अब इस कार के बड़े प्रोजेक्ट को हम डिजाइन करने के लिए पूरा पूरा एक आदमी डिजाइन नहीं कर सकता। उसके लिए हमने इसके छोटे छोटे कई सारे ऑब्जेक्ट बना दिए। एक को काम कर दिया कि तुम डिजाइन देखोगे, एक को काम दे दिया कि तुम इसकी प्रोग्रामिंग देखोगे, एक का काम दे दिया तुम इसका इंजन पार्ट देखोगे, एक का काम दे दिया कि मान लीजिए कि आप लोग इंटीरियर देखोगे। तो इसके कई कई छोटे छोटे प्रोग्राम्स बन गए, ऑब्जेक्ट्स बन गए। अब डिजाइन के अंदर भी वो कार के मॉडल के अकॉर्डिंगली कई डिजाइन तैयार कर लेता है, प्रोग्राम में भी कई, इंजन में और इंटीरियर में भी। अब जब मुझे जरूरत पड़ी, मैं जो एक इंजीनियर हूँ, तो मैंने कहा क्या डिजाइनर से बात की और उसका ये प्रोग्राम अपने कार में इंपोर्ट करा लिया, तो मेरे लिए आसानी हो गई ना, मेरे को वो प्रोग्राम पूरा पूरा बना बनाया मिल गया। उसके लिए भी आसानी है, उसको बाकी प्रोग्राम से डील नहीं करना पड़ रहा। तो ऑब्जेक्ट बेस्ड प्रोग्रामिंग इसी तरीके से काम करती है और ये बहुत ही आज की डेट में ये बड़ा ही बढ़िया मेथड है। तो ये तो बात हो गई पाइथन की। अब पाइथन पे हम लोग आज जो छोटा सा एक प्रोग्राम कैसे बनता है, जो आपने लास्ट डे पढ़ा था वो कैसे यूज करते हैं, इनपुट आउटपुट कैसे कराएँगे, वही सारी चीजों पर हम लोग डिस्कस करेंगे। और मेन टॉपिक जो हमारा पाइथन का होगा वो होगा कि इसके वेरिएबल्स क्या हैं। एक चीज और, आप में से बहुत सारे बच्चे मुझे लगातार फोन पे ये पूछते हैं कि सर हमने बैच को ज्वाइन कैसे करें, ये टॉपिक हमेशा ही बना रहता है। तो बच्चों आपके जो भी ज्वाइनिंग लिंक है उसका जो नोटिफिकेशन है वो आप लोगों के दोपहर तक आपके ऐप में आ जाता है। आप अगर देखें आपके ऐप में एक बैनर आ जाता है सबसे पहले शुरू में ही, और उस बैनर पे आज की कौन सी क्लास है वो नोटिफिकेशन दिखाई देता है। प्लस आप लोगों ने जो भी Course Buy किया है उसके अनाउंसमेंट सेक्शन पर जरूर जाकर एक बार चेक कर लिया करिए। अनाउंसमेंट सेक्शन आपके ऐप में जो कोर्स आपने बाई किया है उसमें ऑटोमेटिकली लिंक आ जाता है, आप उसे क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। ये हमेशा होगा, आपको उसके लिए परेशान नहीं होना। मैं चैट सेक्शन पे भी भेजता हूँ, लेकिन चैट में बहुत सारे बच्चों की कंप्लेन थी कि उनके पास लिंक नहीं पहुँच रहा है।
अब चलिए हम लोग आज डिस्कस करते हैं कि हम लोग अपने इस प्रोग्राम को कैसे कंपाइल करेंगे, किस तरीके से शुरू करेंगे। तो पाइथन इंस्टॉल करने के बाद आप आईडीएलई में उसे ओपन कर लीजिएगा, ठीक। मैं आपको पहले प्रोग्राम पीसी पे करके दिखाऊँगा और उसके बाद फिर मैं आपको आपके मोबाइल पर भी इसे रन करके दिखाऊँगा। ये जो आप देख रहे हैं इसे हम आईडीएलई शेल कहते हैं और इसी शेल पर हम प्रोग्रामिंग करेंगे। अगर आप लोग बड़े प्रोग्राम उसकी फाइल बना के सेव करके करना चाहते हैं तो यहाँ से फाइल न्यू ले लेंगे और यहाँ पर भी आप मल्टी लाइन प्रोग्राम्स बना सकते हैं जिसका एक साथ आउटपुट देख सकेंगे। अब पाइथन में एक छोटा सा स्टेटमेंट आता है जिसे कहते हैं प्रिंट। ये स्टेटमेंट आपने फ्लो चार्ट और एल्गोरिथम में भी सीखा था और ये आउटपुट करने का काम करता है। प्रिंट में जाइए और इसके ब्रैकेट के अंदर जो भी चीज प्रिंट करनी है वो लिख दीजिए। अगर आपको अपना नाम प्रिंट करना है तो आप डबल इन्वर्टेड कॉमा लिखिए और यहाँ पर आप अपना नाम लिख दीजिए। अब देखिए आपने ये चीज लिखकर एंटर मार दी तो स्क्रीन पर ये हमने कमांड दिया और स्क्रीन ने हमें ये आउटपुट दिया। तो प्रिंट एक ऐसा स्टेटमेंट है, ऐसा कमांड है जिसके अंदर आप अगर कोई चीज लिखते हैं तो वो स्क्रीन पर एज इट इज प्रिंट हो जाती है अगर आप उसे डबल इन्वर्टेड कॉमा में लिखते हैं। हाँ, इसमें और भी अच्छी चीज है, जो अगर आपका पाइथन का लेटेस्ट वर्जन है जो कि आपका 3.8 के ऊपर के हैं और कुछ पुराने वर्जन में इसमें प्रिंट करने के और भी कई सारे ऑप्शंस देखे हैं। आपने देखा मैंने इसमें सिंगल इन्वर्टेड कॉमा लगाया है तो भी प्रिंट हो रहा है, तो ये दोनों काम करेगा। ट्रिपल लगा के भी देखिएगा, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर आप लोग इसके अंदर ये कांस्टेंट या ये वैल्यूज ना प्रिंट करके, हाँ अगर मैंने लगा दिया, मान लीजिए यहाँ लिख दिया प्रिंट और ब्रैकेट में लिख दिया सी इन्वर्टेड कॉमा में, तो ये सी प्रिंट करेगा या सी की वैल्यू प्रिंट करेगा? कोई बच्चा इसमें बता सकता है कि अगर मैंने ये लास्ट कमांड लिखा है क्या इसमें ये सी प्रिंट करे?
सी प्रिंट करेगा सर।
C C print
सी प्रिंट करेगा।
C sir C.
सी प्रिंट करेगा सर।
ये सी प्रिंट करेगा, ना कि सी की वैल्यू, क्योंकि डबल इन्वर्टेड कॉमा लगाने से ये कांस्टेंट बन जाता है, एज इट इज स्ट्रिंग कहलाता है। अब देखिए ये सी प्रिंट कर देता है। लेकिन अगर मैं यहाँ लिख देता हूँ सी इक्वल टू टेन, मैंने सी को पहले से डिफाइन कर दिया, सी के अंदर एक वैल्यू दे दी, और अब मैं यहाँ पे लिखता हूँ सी। अब आप लोगों की वैल्यू मेरे को बताइए क्या प्रिंट करेगा, क्या ये सी प्रिंट करेगा या अब इस बार सी की वैल्यू प्रिंट करेगा?
सी की वैल्यू प्रिंट करेगा।
Value sir.
सी की वैल्यू दस।
value value value.
टेन।
बिल्कुल सही, आगे सबको समझ में। तो ये double inverted comma, single inverted comma, बिना इन्वर्टेड।
जी सर।
अब अगर मैं यहाँ पे लिख देता हूँ प्रिंट, मान लीजिए मैंने लिख दिया ए, अब क्या प्रिंट करेगा?
Normal A.
हम्म।
करेगा ये डिफाइन नहीं कर पाएगा ये डिफाइन नहीं किया है ना हमने।
अब देखिए यहाँ एरर आ गई, तो उसके हिसाब से ए तो आपने डिफाइन ही नहीं किया है और ए की वैल्यू आप उससे मांग रहे हैं, तो उसने ए ढूंढा, उसको मिला ही नहीं, तो उसने दिखा दिया कि A is not defined.
हम्म error ji. Is not defined.
अगर ए आप ऊपर सी की तरह डिफाइन कर देते तो वो उसको भी प्रिंट कर देता। तो इस तरीके से पाइथन के शेल पर हम लोग काम कर सकते हैं, सिंपल। तो बहुत ही सिंपल है। अब देखिए पाइथन में एक छोटा सा आता है वर्ड कमेंट। कमेंट का मतलब बच्चों होता है हिंदी में टिप्पणी करना। तो आप जब प्रोग्रामिंग करेंगे तो वैसे तो ये कमेंट का कोई मतलब नहीं है कोई कि कोई भी आउटपुट नहीं निकलेगा, या कोई भी कह लीजिए कि इसमें आ, कुछ भी आप लोगों का प्रोग्रामिंग से कंसेप्ट नहीं है, लेकिन कमेंट जो सिंटेक्स है जब हम लिखते हैं, जैसे मैं आपको स्क्रीन पर करके दिखा रहा हूं, और कमेंट जब आप लिखेंगे तो कमेंट बेसिकली होता क्या है, कमेंट आप लोगों की पाइथन में जो भी कोड लिखते हैं उसको रिप्रेजेंट करने के लिए, उसको पढ़ने के लिए, उसकी टेस्टिंग के लिए हम कमेंट का इस्तेमाल करते हैं। कमेंट के लिए हम लोग हैश लगा देते हैं प्रोग्राम के आगे, और पाइथन जिसकी भी लाइन के आगे हैश लिखा होता है उसको वो इग्नोर कर देता है। और ये चीज आपके ऑब्जेक्टिव में पूछी जाती है, मैच द फॉलोइंग में आती है कि कमेंट का सिंबल क्या है, चार पांच सिंबल्स दिए हैं उसमें मैच कराइए। तो आपने देखिए यहाँ पे मैंने प्रिंट लिखा हुआ है ये लाइन, इस लाइन को ध्यान दीजिएगा, और उसके ऊपर मैंने यहाँ पर कमेंट लगा रखा है, ये रहा। तो दिस इज कमेंट. ये लाइन प्रिंट नहीं होगी क्योंकि यहाँ हैश लगा हुआ है, और ये लाइन प्रिंट हो जाएगी। क्लियर? अब अगर मैं ये लाइन यहाँ पे लिखता हूं, थोड़ा सा दिमाग लगाइएगा और मुझे बताइएगा अब की बार आउटपुट में क्या आएगा। स्पीकर्स मैं ऑन कर देता हूं। Yes,
Hello world.
Hello world hello world.
Sir hello world. Hello world आएगा।
हेलो वर्ल्ड आएगा सर।
हेलो, और दिस इज कमेंट, क्या ये प्रिंट होगा?
नहीं सर, वर्ल्ड आएगा सर। जी नहीं सर।
नहीं।
नहीं
नहीं होगा।
ओके, बिल्कुल सही है। और अगर मैं ये दिस इज वर्ल्ड जो है इसके पहले हैश लगा दूं यहाँ पर, अब क्या प्रिंट होगा?
तो कुछ नहीं होगा, नहीं होगा।
नो नो प्रिंट।
नहीं इग्नोर कर देगा।
हाँ, क्या एरर आएगी?
एरर आ जाएगा।
कमेंट हो गया।
नहीं नहीं इग्नोर कर देगा सर।
नो
हाँ, एरर कैसे आ जाएगी, बिकॉज सिंटेक्स में कमी थोड़ी है, तो कुछ भी नहीं प्रिंट
जी।
It will ignore.
होगा।
It will ignore it, sir.
हाँ ठीक,
प्रिंट जी।
तो कमेंट इसी को कहते हैं। कमेंट आप मल्टी लाइंस भी लगा सकते हैं। मल्टी लाइंस का मतलब होता है आप एक साथ तीन लाइनों में भी कमेंट लिख सकते हैं इस तरीके से, कोई दिक्कत नहीं, तीनों लाइनें नहीं प्रिंट होंगी। तो ये एक सिंपल सा फॉर्मेट है कैसे हम लोग कमेंट का इस्तेमाल करते हैं।
जी।
और कमेंट लिखा क्यों जाता है? कमेंट आपको समझने के लिए, दूसरे आदमी को प्रोग्राम को देख के बताने के लिए, कोई ऐसी लाइन जो फिलहाल एग्जीक्यूट नहीं करनी है, उन सब के लिए कमेंट लिखा जाता है। कमेंट का मतलब ही एक वर्ड, टिप्पणी।
तो ये तो बात हो गई कमेंट्स की। तो हम प्रोग्रामिंग में बीच बीच में कमेंट्स लाइंस देखेंगे। अब हमारे पास एक वर्ड आता है वेरिएबल। यहाँ से हमारे छोटी छोटी प्रोग्राम्स शुरू होंगे। अब समझिए वेरिएबल्स क्या होते हैं। वेरिएबल को एक साधारण शब्दों में समझने के लिए, okay, variables variables are containers for storing data values. Variables variables जो हैं वो एक प्रकार की जगह है जहाँ चीजों को रखी जा सकती है। उस जगह को, उस स्टोर करने वाली जगह को हम लोग वेरिएबल्स करते हैं, ठीक है। Python has no commands for declaring a variable. Python, a variable is created the moment you first assign a value to it. अब इसका मतलब समझिए क्या है। पहले तो वेरिएबल का मतलब समझ लेते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आपके पास एक ग्लास है, ये खाली ग्लास है, वाटर ग्लास या ब्लैंक या ग्लास, और इसके अंदर हम लोगों ने कोल्ड ड्रिंक डाल रखी है और कोल्ड ड्रिंक जो है हमने यहाँ पर 20 एम एल डाल रखी है, ठीक है। कोल्ड ड्रिंक में हम कोई भी ले लेते हैं, कोको कोला ले लेते हैं, और ये ग्लास है, ठीक है। अब जरा आप लोग दिमाग लगा के बताइए कि इसमें वेरिएबल क्या है और वैल्यू क्या है।
ग्लास वेरिएबल है और
वेरिएबल इसमें ग्लास है और
सर वेरिएबल ग्लास है और वैल्यू
कोल्ड ड्रिंक
कोल्ड ड्रिंक इसमें वैल्यू है।
कोल्ड ड्रिंक वैल्यू
हमारा वैल्यू वैल्यू
ठीक, तो वेरिएबल वो जगह है जो चीजों को स्टोर करता है। तो यहाँ चीजें कहाँ स्टोर हो रही हैं? ग्लास में। तो ग्लास एक वेरिएबल है, और क्या चीज स्टोर हुई है वो उसकी वैल्यू है।
जी। वेरिएबल है।
तो ग्लास तो हमारा वेरिएबल है क्योंकि ये जगह बन गई, और उसमें स्टोर क्या है, उसमें 20 एम एल कोका कोला स्टोर है, ये उसकी वैल्यू हो। सिंपल। तो ये तो बात हो गई वेरिएबल एंड वैल्यू की। जरा इसमें दिमाग लगा के बताइए कि अब आप लोगों का वेरिएबल क्या है और वैल्यू क्या है।
ए वेरिएबल है
ए ए वेरिएबल है ट्वेंटी वैल्यू है इसकी।
Variable and 20 is the value.
वेरिएबल है और ट्वेंटी वैल्यू।
ट्वेंटी वैल्यू
बिल्कुल सही है। ए जो है वो आपका वेरिएबल है क्योंकि हमने एक जगह डिजाइन की है कंप्यूटर की मेमोरीज में पाइथन में, और उस जगह का नाम ए दे रखा है, और उस जगह के अंदर फिलहाल 20 स्टोर है, ये उसकी वैल्यू है।
जी।
आगे चलकर अगर ए की वैल्यू 30 कर देते हैं तो पुरानी वैल्यू डिलीट हो जाती है और नई वैल्यू उसकी जगह ऑक्यूपाई हो जाती है। पाइथन में कोई भी वैल्यू या कोई भी वेरिएबल पहले से डिक्लेयर नहीं होता। अगर आप सी प्रोग्रामिंग में अगर आप थोड़ा बहुत जानते हो तो मैं आपको दिखाता हूँ। सी प्रोग्रामिंग या कोई दूसरे प्रोग्राम्स जो हम लोग यूज करते हैं उसमें हमें वेरिएबल्स इनिशियली डिक्लेयर करने पड़ते हैं। जैसे ये तो हमने यहाँ पे डिक्लेयर किए कि ये इंटीजर है, ए है, बी है और सी। ये हमने यहाँ पर इस लाइन में बताया था कि इस प्रोग्राम में हमें ए, बी और सी की जरूरत पड़ने वाली है।
जी बिल्कुल।
हमने पहले से प्रोग्राम में ये चीज डिक्लेयर कर दी थी यहाँ पर।
लेकिन पाइथन में ऐसा नहीं करना पड़ता। पाइथन में आपको डिक्लेयर या पहले से प्रोग्राम को बताने की ज़रूरत नहीं है। आप जब उसका इस्तेमाल करेंगे, जैसे आपने लिखा x equal to five, program शुरुआत में ही मान लेगा कि हाँ ये एक एक्स वेरिएबल डिक्लेयर हो गया और उसकी वैल्यू फाइव डिक्लेयर हो, शुरू में ही मान लेगा। यहाँ पे मैंने लिखा y इक्वल टू जॉन और अब मैं इसको प्रिंट करा रहा हूँ, ठीक है। तो ये तो बड़ा सिंपल सा प्रोग्राम हो गया। तो जरा आप लोग इस प्रोग्राम को अगर मैं एग्जीक्यूट करूँ तो मेरे को बता सकते हैं कि इस प्रोग्राम, अब देखिए यहाँ मल्टी लाइंस हो गया ना, मैंने इस लाइंस को एक एक करके प्रिंट करना होता तो ठीक है, मैं मल्टी लाइंस के लिए क्या करूँगा, यहाँ एक नई फाइल बना लेता हूँ और उस फाइल में ये प्रोग्राम टाइप कर देता हूँ।
Five John.
समय बचाने के लिए मैंने कॉपी पेस्ट किया है और इसको मैं सेव कर देता हूँ, कोई नाम दे देता हूँ इसका, जैसे मैंने यहाँ दे दिया टेस्ट वन और सेव कर दिया। तो ये हमारी प्रोग्राम सेव हो गया और यहीं से इसको रन करा दिया। आप मुझे बताइए कि अगर मैं इसे रन कराता हूँ तो स्क्रीन पर क्या प्रिंट होगा?
सर एक्स की वैल्यू पाँच वाई की
सर एक्स में फाइव में आएगा वाई में जॉन।
टेन अच्छा
एक्स पे फाइव आएगा वाई पे जॉन आएगा।
तो प्रिंट होगा आपका, देखिए यहाँ पर फाइव और जॉन, सिंपल सा प्रिंट हो गया। पहले एक्स प्रिंट हुआ, उसके बाद वाई, वेरिएबल नहीं प्रिंट हुआ, उसकी वैल्यू प्रिंट हो गई। अब जरा मेरे को बता सकते हैं कि अगर मैं यहाँ पे डबल इन्वर्टेड कॉमा हटा दूँ क्या प्रिंट होगा?
सर सेम होगा सर।
नहीं होगा सेम।
नहीं सर नहीं सर जॉन नहीं है।
सर वो जॉन नहीं लिखा है।
एरर हो जाएगा।
जॉन नहीं लिखा है।
जॉन का जे।
एरर हो जाएगा।
ओके, अब मैं इसको रन कराता हूँ, सेव करने को बोल रहा है और देखिए आप लोगों का रन होते ही यहाँ पे दिखा रहा है जॉन उसको डिफाइन ही नहीं हुआ।
हम्म, जी।
जॉन का मतलब उसे पता ही नहीं है, क्योंकि वो मैथमेटिकली फाइव तो जानता है लेकिन जॉन क्या है उसके उसमें नहीं पता।
हम्म,
डबल इन्वर्टेड कॉमा या सिंगल इन्वर्टेड कॉमा लगाने से वो ये समझ जाता है कि ये चीज अब कांस्टेंट है, तो वो अपने दिमाग में से एज ए कांस्टेंट लेता है और कांस्टेंट के अंदर उसको दिमाग नहीं लगाना है, जो है वो स्क्रीन पे छाप दीजिए। लेकिन जब आप लोगों का इन्वर्टेड कॉमा हट जाता है तो वो उसे एज ए वैल्यू या कोई पर्टिकुलरली असाइन वैल्यू समझने लगता है और वो होती नहीं है कोई, तो वो एरर दिखा देता है। तो यहाँ पे दिखा भी रहा है कि उसको जॉन का मतलब नहीं समझ आया। क्लियर हो गया? तो ये एरर्स भी आपको क्लियर करते रहना है। दूसरी चीज, चलिए ये तो समझ आ गया, तो वेरिएबल्स का मतलब सबको क्लियर हो गया। अब देखिए, variables do not need to be created या declare with any particular type और can even change type after they has been set. इसका मतलब ये होता है कि जो भी वेरिएबल्स हम लोग डिक्लेयर करेंगे, जरूरी नहीं कि जो हमने एक बार डिक्लेयर कर दिया वो हमेशा के लिए वही हो जाए। आप जब चाहें उसको चेंज कर सकते हैं कि वो किस टाइप के होंगे। जैसे अगर मैं यहाँ पर बात करूँ x इक्वल टू फोर, और जब मैं इसको प्रिंट करूँगा तो ये कंप्यूटर के हिसाब से x क्या है? कंप्यूटर या पाइथन के हिसाब से x एक इंटीजर है। इंटीजर वर्ड का मतलब होता है वन टू थ्री फोर फाइव, ये सारे इंटीजर्स हैं। लेकिन जब मैं यहाँ लिख देता हूँ ये शैली, तो अब इसको वो इंटीजर नहीं मानता, वो ऑटोमेटिकली पकड़ लेता है और जान लेता है कि ये एक स्ट्रिंग है। स्ट्रिंग का मतलब होता है ग्रुप ऑफ अल्फाबेट्स, तो ये स्ट्रिंग्स हैं, यहाँ पर उसके हिसाब से स्ट्रिंग है। अब अगर मैं एक्स प्रिंट करता हूँ, चलिए आप बताइए मेरे को, अगर मैं इन लाइनों को मैं कॉपी करता हूँ और यहाँ पर प्रिंट करता हूँ तो बताइए क्या प्रिंट होगा?
सैली सैली प्रिंट होगा
सैली
फोर
सैली।
वही सर फोर हो सैलरी फोर सैलरी
दोनों प्रिंट होंगे क्या?
नहीं सैली
फोर नहीं होगा सर।
सैली।
सैली होगा लास्ट में असाइन किया है।
जब मैं इसे रन करूँगा तो देखिए शैली प्रिंट होगा, क्योंकि आपको अभी भी मैंने बताया कि पहले वैल्यू उसने फोर असाइन की थी अपने कंटेनर में, उसके बाद ओवरराइट हो गई ना, पुरानी वैल्यू थोड़ी रहेगी, उसकी जगह नई वैल्यू आई, कोका कोला हट गया, उसकी जगह पेप्सी आ गई, दोनों चीजें नहीं रह सकती हैं।
जी।
तो ये चीज आपकी होगी, अगर आप जो लास्ट में डालेंगे वही उसकी अपडेटेड वैल्यू होगी, ठीक है।
यानी अगर एक्स।
लेकिन अभी ये जो आप देख पा रहे हैं, ये जो देख रहे हैं, इसमें इस समय x जो है वो इंटीजर नहीं है, इस समय x जो है वो एक स्ट्रिंग है। अब हमें कैसे पता चलता है कि कौन स्ट्रिंग है कौन इंटीजर है? आप इसको पता करने के लिए यूज करेंगे टाइप कमांड। टाइप एक ऐसा फंक्शन है। अब बात आती है यहाँ फंक्शन की। फंक्शन वर्ड का मतलब होता है पहले से बने बनाए प्री डिफाइंड फॉर्मूलाज, उन्हें हम लोग कहते हैं फंक्शन। जैसे आप लोगों ने Excel पढ़ा है और Excel के अंदर भी आप लोगों ने फॉर्मूलाज यूज किए हैं। फॉर एग्जाम्पल मैंने आपको यहाँ तीन नंबर दिए और आपसे कहा इनको जोड़ दीजिए, तो आपने तीन नंबर इस तरीके से सेल वाइज जोड़ दिए और ये आपका आंसर आ गया। लेकिन अगर मैं आपसे कहता हूँ फंक्शन या फॉर्मूले से जोड़िए, तो आप पहले से यहाँ पर बना बनाया फॉर्मूला जो Excel में पहले से डिफाइन है इक्वल टू सम, उसका इस्तेमाल करते हैं और उससे आप लोग जोड़ लेते हैं, आंसर वही आएगा। लेकिन इससे हमारा टाइम बच गया ना भाई। इसमें आप अगर मैं आपसे बोलता कि आपको सौ नंबर जोड़ने हैं तो आप इसमें तो बड़ा लंबा टाइम लग जाएगा ना। इसमें नंबर जोड़ने हैं फंक्शन में आसान है, पहला लिखिए आखिरी लिख दीजिए, अपने आप ए वन से लेके सी हंड्रेड तक के सारे नंबर जुड़ जाएँगे। तो फंक्शन जो होते हैं वो पहले से प्री डिफाइंड स्टोर होते हैं, फॉर्मूलाज होते हैं और फंक्शन आपको पाइथन में भर भर के मिलेंगे। टाइप भी एक ऐसा ही फंक्शन है। अगर आप टाइप फंक्शन लिखते हैं तो ऑटोमेटिकली आपको बताएगा पाइथन की ये किस प्रकार का वैल्यू होल्ड कर रही है। जैसे अब मैं इसी क्वेश्चन को यहाँ पर करके दिखा रहा हूं। मैंने यहाँ पे x की वैल्यू फोर और y की वैल्यू मैंने यहाँ पर शैली लिख रखी है।
अब मैंने दो अलग अलग वेरिएबल डिफाइन कर लिए हैं। अभी अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ प्रिंट करो x तो फोर प्रिंट हो जाएगा, लेकिन मैंने यहाँ पर टाइप फ़ंक्शन का इस्तेमाल किया और ब्रैकेट लगा दिया x, ठीक। और इसी तरीके से मैं टाइप y की भी देख लेता हूँ। मैंने यहाँ पे लिखा टाइप y और अब मैं इस प्रोग्राम को रन करूँगा तो प्रोग्राम टाइप काम करेगा और टाइप के अंदर देखिए उसने तुरंत बता दिया कि ये जो पहले वाला आपका x है, यही चीज तो पहले वाली प्रिंट हो रही है, ये एक प्रकार का इंटीजर है और ये वाला जो है ये एक प्रकार का स्ट्रिंग है। तो ये चीज सिद्ध होती है कि पाइथन में पहले से कुछ भी डिफाइन करने की जरूरत नहीं है। प्रोग्राम बनाने के दरमियान ही जब आप वैल्यू असाइन करते हैं उसी बीच पाइथन अपने आप वैल्यूज के अकॉर्डिंगली वो सेट कर लेता है कि ये इंटीजर है या स्ट्रिंग है या क्या है। हाँ, एक बात और कि अगर आपने पाइथन में कुछ भी डिफाइन कर दिया और आपको बाद में लगा कि यार ये तो गलत हो गया, हमें इसे इंटीजर नहीं बनाना था, हमें इसे स्ट्रिंग बनाना चाहिए था, तो आप इंटीजर है तो उसे स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर दें। तो ऐसा करना पॉसिबल है। कैसे? बहुत ही आसान है। आप लोग अगर यहाँ पे ले लेते हैं x इक्वल टू फोर ले लिया, तो ये तो अभी अगर मैं इसको प्रिंट करता हूं, मान लीजिए मैंने यहाँ पे लिखा प्रिंट और अभी अभी मैंने आपको टाइप बताया था और ये लिख दिया टाइप, तो ये तो इंटीजर दिखा देगा। फिर इसके बाद मैंने यहाँ पे दोबारा लिखा, मान लीजिए मैंने लिख देता हूं y इक्वल टू और यहाँ कमांड लगा दिया str और ब्रैकेट में लिख दिया x, और अब मैंने इस चीज को फिर से प्रिंट कर रहा हूं कि इस बार y प्रिंट हो जाए, ठीक। अब प्रोग्राम को मैं एग्जीक्यूट करता हूं तो ध्यान से देखिए, ऊपर प्रोग्राम x को क्या मान रहा था, इंटीजर। इस कमांड से x की वैल्यू वही रही फोर, लेकिन वो कन्वर्ट किसमें हो गया, स्ट्रिंग में। और अब मैं इसको प्रिंट करने के बाद इसका टाइप चेक कर रहा हूं तो अब वही x स्ट्रिंग बनकर y में स्टोर हो गया है और y को मैंने प्रिंट कर लिया। क्लियर हुआ? इस चीज को कहते हैं बच्चों type casting. Type casting word का मतलब होता है या कास्टिंग का मतलब होता है if you want to specify the data type of the variable you can done by a casting. अगर आपके पास कोई भी वेरिएबल है किसी भी तरह का है और आप उसको पर्टिकुलरली स्ट्रिंग, इंटीजर, फ्लोट किसी में भी बदलना चाहें तो आप उसके आगे टाइप कास्टिंग कर सकते हैं। जैसे अगर किसी भी वेरिएबल के आगे आईएनटी लगा देंगे तो वो इंटीजर हो जाएगा, अगर आपको स्ट्रिंग लगा देंगे तो वो स्ट्रिंग हो जाएगा, फ्लोट लगा देंगे तो वो पॉइंट्स में आ जाएगा। तो ये कहलाता है आप लोगों का टाइप कास्टिंग। क्लियर हो रहा है? तो टाइप कास्टिंग या कास्टिंग कह लीजिए, जिससे आप अपने वेरिएबल्स की टाइप बदल सकते हैं बड़े आराम से। एक चीज और।
और वो एक चीज ये कि आप लोग अगर यहाँ पर ये डिफाइन कर रहे हैं, क्लियर, अब ध्यान से देखिए, अब मुझे बताइए क्या ये दोनों एक ही हैं या अलग-अलग हैं?
सर अलग अलग।
अलग अलग।
अलग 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 है।
हाँ, इसका मतलब ये हुआ कि अगर स्मॉल ए लिखते हैं और कैपिटल ए लिखते हैं तो दोनों को अलग-अलग कंसीडर किया जाता है। इसका मतलब पाइथन जो है वो केस सेंसिटिव भी होती है। केस सेंसिटिव का मतलब समझते हैं ना, कैपिटल का मतलब अलग और स्मॉल का अलग मतलब हो गया। तो ये भी एक सिंपल सी चीज।
सेंसिटिव।
हम्म। तो अब जो मैं अगला टॉपिक आपको बताने जा रहा हूं उस टॉपिक में आप लोगों का एक दो नंबर का ऑब्जेक्टिव जरूर फंसता है, और वो अगला टॉपिक है वेरिएबल के टाइप्स, यानी वेरिएबल जो है वो डिक्लेयर कैसे किया जाता है, वेरिएबल डिक्लेरेशन। वेरिएबल डिक्लेरेशंस का मतलब होता है कि अभी तो हम लोगों ने सिंपल सिंपल वेरिएबल बना लिए, ए बी नाम लिख दिया, लेकिन variable can have a short name, X Y Z करके भी कर सकते हैं और उसका बड़ा नाम भी लिख सकते हैं, एज, कार, वॉल्यूम, टोटल, इस तरह भी लिख सकते हैं। तो ये सभी चीज, जैसे फॉर एग्जांपल अभी आप लोगों को मैंने लिखा ये, तो हम लोग इसमें ये भी तो लिख सकते थे कार इक्वल टू फोर, और यहाँ पे लिख दिया नेम इक्वल टू शैली, ये भी वेरिएबल है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन कौन-कौन से वेरिएबल होते हैं और कौन-कौन से गलत वेरिएबल डिक्लेरेशन होता है। A variable must start with a letter और द अंडरस्कोर कैरेक्टर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। लेटर से होना जरूरी है, अंडरस्कोर से भी लिखा जा सकता है, यानी कि आप लोग इस तरह लिख सकते हैं equal to five, underscore a equal to five भी लिख सकते हैं, लेकिन आप लोग ये नहीं लिख सकते वन ए इक्वल टू फाइव, ये गलत है, क्योंकि ये वेरिएबल जो है वो आपका नंबर से स्टार्ट हो गया। दूसरा, variable can not start with number, ये अभी भी बताया। और variable name can contain only contain alpha numeric characters, मतलब समझ आ रहा है, अल्फाबेट हो या नंबर्स हो, इस तरह के अंडरस्कोर का यूज कर सकते हैं आप, अंडरस्कोर का यूज कर सकते हैं वेरिएबल्स में। Variable name are case sensitive, ये भी हम लोगों ने डिक्लेयर कर दिया। अब अगर आप लोग गौर करें तो यहाँ पर ये डिफरेंट टाइप से वेरिएबल डिक्लेयर करने की कोशिश की गई है, और अगर आप लोग देखें ये रहा। अब मेरे को बताइए इनमें से कौन सा वेरिएबल गलत ढंग से डिक्लेयर्ड है, सोचिए और बताइए। अभी रुकिएगा, अभी इसमें कुछ और भी ले लें।
मेरे को बताइए।
बार गलत है।
आप नंबर से बताइए नंबर से बताइए
थर्ड नंबर वाला sir.
Fourth one fourth one.
Third fourth वाला फोर्थ वाला।
फोर्थ फोर्थ।
थर्ड वाला।
Fourth one sir.
Fourth
sir fourth वाला गलत है।
फाइव और सिक्स भी गलत है सर।
सिक्स सिक्स भी गलत है
फोर्थ वाले में क्या गड़बड़ी है?
नंबर वैल्यू दी गई है।
न्यूमेरिक है सर।
बिल्कुल सही है तो चलिए फोर्थ वाला तो काट दिया जाए। और कौन सा गलत है?
सिक्स वाला।
सर फाइव
सिक्स वाला।
फिफ्थ फिफ्थ वाला।
फाइव
स्पेस है। फाइव में
बिल्कुल सही है यहाँ स्पेस नहीं दे सकते।
दोनों।
हाइफन दिया है।
और ये गलत है स्पेस देने से वो अलग हो जाएगा। और फिफ्थ वाले में हमने माइनस लगा दिया है तो ये तीन वेरिएबल गलत डिक्लेयर हुए थे। तो क्लियर हो गया सभी को? तो आप लोगों को ये तीन वेरिएबल नहीं डिक्लेयर करने हैं और बाकी वेरिएबल्स जो आप देख रहे हैं वो सही डिक्लेयर है।
सर अगर अंडर स्कोर लगा के उसका कोई डिजिट लिखते हैं तब?
अंडरस्कोर लगा के डिजिट लिखते हैं। चलिए चेक कर लेते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल इनका कहना है कि हम लोग यहाँ पे लगाते हैं अंडरस्कोर और फिर लिख देते हैं वन। यही पूछ रहे हैं ना आप?
सही है।
ये सही होना चाहिए मेरे ख्याल से। मैं लिख देता हूँ।
जी।
यहाँ प्रिंट कर लेता हूँ और इसके बाद मैंने ये लिखकर प्रिंट करा लेता हूँ। अगर प्रिंट हो जाता है तो इट मीन्स ये सही है तो देखिए सही है।
जी आंसर प्रिंट
क्लियर
ओके
ओके तो ये तो आपको वेरिएबल्स के बारे में पता चल गया। वेरिएबल जो है वो मल्टी वेरिएबल्स भी डिफाइन किए जा सकते हैं। मल्टी वेरिएबल्स क्या होता है इसका मतलब समझिए। हम लोग अभी एक एक करके डिफाइन कर रहे थे, आप एक साथ मल्टीपल वेरिएबल्स भी डिफाइन कर सकते हैं, यानी इस तरीके से। क्लियर? अब आप लोग समझ गए होंगे, इसमें ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है और ये पॉसिबल है। इस तरीके से आप लोग मल्टीपल वेरिएबल्स बना के डिफाइन कर सकते हैं। मैं इसका प्रिंट निकाल के दिखा देता हूं तो तुरंत समझ आ जाएगा। ये रहा हमारा, ये रहा। तो यहाँ x की वैल्यू, y की वैल्यू और z की वैल्यू कंपेरेटिवली उसने ले ली और अब हम लोग इसको रन कराते हैं तो देखिए हमारे सामने तीनों वैल्यूज प्रिंट हो गई। ये भी पॉसिबल है। आप one value to multiple values ये भी डिफाइन कर सकते हैं। इसका क्या मतलब होगा ये भी देख लीजिए। आप एक साथ ऐसे भी वेरिएबल्स डिफाइन कर सकते हैं। ये रहा x equal to y equal to z और फिर ऑरेंज। अब मैं जब इसको रन कराऊंगा तो जाहिर है कि ये वाला x y z एक साथ काम करेगा। ये देखिए ऊपर वाले तीन तो आपको समझ ही आ गए, ये वाले थे, और नीचे वाले तीन जो एक्स वाई जेड है वो ये वाले। आप इस तरह भी डिफाइन कर सकते हैं, आप इस तरह भी डिफाइन कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है हमारे पास।
क्लियर हो गया? तो ये एक सिंपल सा तरीका है वेरिएबल्स कैसे डिफाइन करना होता है, किस तरीके से लेना है। हाँ एक चीज और, आप लोगों को प्रिंट स्टेटमेंट पे भी थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी। जैसे कि फॉर एग्जांपल अभी अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ, मैंने यहाँ पे लिख दिया x इक्वल टू और यहाँ पे लिख दिया, या नेम इक्वल टू लिख देता हूँ, नेम इक्वल टू मैंने यहाँ पे लिख दिया आशु, ठीक, और फिर उसके बाद मैंने यहाँ लिख दिया प्रिंट नेम। तो अभी तो सिंपल सा आशु प्रिंट हो जाएगा। लेकिन अगर मैं यहाँ पर डबल इन्वर्टेड कॉमा लगाऊँ और डबल इन्वर्टेड कॉमा लगाने के बाद इसके अंदर एक कांस्टेंट लगा दूँ, ठीक, इस तरीके से, और उसके साथ साथ मैं यहाँ पे प्लस साइन लगा दूँ। अब देखिए मैं इस चीज को प्रिंट करने वाला हूँ। जब मैं इसको प्रिंट करूँगा तो आप देखेंगे स्क्रीन पर वेलकम टू आईसीई एकेडमी आशु। समझ आया ये क्या हुआ? हम लोगों ने प्रिंट स्टेटमेंट में कांस्टेंट का भी इस्तेमाल कर लिया और प्लस वेरिएबल के आउटपुट का भी इस्तेमाल कर लिया। तो प्लस साइन क्या करता है? प्लस साइन जो प्रिंट में है वो बेसिकली कंबाइन कर देता है, दो को जोड़ देता है। इसको आगे चल के आप लोग कॉन्कैटिनेट की तरह इस्तेमाल करेंगे, दो चीजों को मिलाकर कंबाइन करके। यहाँ प्लस का मतलब ऐड करना नहीं है, यहाँ प्लस का मतलब है कांस्टेंट और स्ट्रिंग का कंबाइन करके लिखना। तो ये चीज आपके इसमें पॉसिबल है। इसी कारण से जरा आप लोग दिमाग लगा के बताइए इसका आउटपुट क्या आएगा। टाइम की शॉर्टेज है बच्चों, जल्दी से लौट के आइए, अगले हाफ में हम लोग इसका आउटपुट देखेंगे। लौट के आइए विद इन अ सेकेंड।